इस मिठाई को बनाने के लिए आपको ना ही दोत की जरुरत पड़े की ना मावा और ना ही घी की आप इसे सिर्फ 5 मिनिट में बना के त्यार कर सकते हैं बीना गैस जलाए और ये खाने में इतना टेस्टी जो बच्ची और बड़ी दोनों पसंद करें किसी भी फेस्टिबल त मागत है आपका वंदना की नसोई में चलिए इस टेस्टी से मिठाई को बना लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें में एक सजार चाहिए और यहां पिले नहीं चीनी आधा कब चीनी लिए हैं चीनी अगर आप ज्यादा पसंद करते हैं तो एक चमस जादा या कम भी कर सकते है हरी लाइज लेंगे चार इसका एक फाइन पाउडर बना लेंगे चिनी अगर थोड़ा दरदरा हो तो इसे चान के लिए जएगा और चिनी का टुकड़ा रह जाएगा तो दाते में लगेगा क्योंकि यह बिना गैस जलाए बना रहे हैं इसको फाइन इस तरीके से बहुत ही जल्दी बनती है और ब्रेड की यह मिठाई बहुत अच्छी लगती है आप इसे बना के हप्ते भर फ्रीज में श्टोर करके रख सकते हैं ब्रेड के कटे हुए भाग को वेश्ट ना जाने दे इसे मिक्सी जार में पीस के इसका ब्रेड क्रम बना के फ्रीज में रख देजे जब भी कोई नास्ता बनाए तो उस ब्रेड करेंगों यूज कर लेजें तो लेजें हमने इस त्रीके से सारे ब्रेडों के साइड साइड का काटके निकाल देना है और उसके बाद हमें एक Fresh bread मिल जाएगा वाइट वाइट तो हमने इसी तरीके से सारे ब्रेट को कट कर लेना है और बाकी ब्रेट बच्चे हुए को हमें ब्रेट क्रम बना के रख देना है तो लेजे हमने अच्छे से इस तरीके से कट कर लिया है यह हमारा फ्रेश ब्रेट त्यार है यहाँ पे उसी वाले मिक्से जार में हम इस तरीके से टुक्रे टुक्रे सबसे पहले चीनी और ब्रेड को हमें बहुत अच्छे से मिला लेना है जैसे कि एक दूसरे के साथ अच्छे से मिल जूल जाए चीनी और ब्रेड मिक्स हो जाए उसके बाद हमें इसमें कुछ ऐसी चीज़े डालनी है जिससे कि यह जो मिठाई का टेस्ट है यह प्रॉपर है और इसके बाद हमने मवा का टेस्ट लाने के लिए मिलक पाउडर दाला इससे बहुत ही चीज़ाते हैं अगर आप ऊसे बादम को ड्राइफ पीस के बीडाल सकते हैं इसका पावडर जब इसमें मिलक पाउडर चैनी अच्छे से मिल जाए ऐसे इस तरीके से तो यह मिठाय की जैसा घुसमो आने लगता है तो यहाँ पिया है निकी के ताजा करें कि मिठाय के दूद्ध करने लेकर चलब से दूद्ध कुसेचेंगा और सब्सक्तान करते हैं यहां दोद नहीं पसंद करते तो मलाई से बना यहां पहलेel साथ चेहां पर मलाई डाला है और इस मलाई को डालने के बाद हमें इसे मिक्स कर लेना है हाथों से इस तरीके से पहले हलकी हाथों से मिला लेना है जब चारु दरफ अच्छे से इस मिठाई में लग जाए मलाई तो ये एक सेप मिल जाता है बनाने के लिए तो मलाई डालने के बाद हमें इसली हाथों से हलके हाथों से पहले अच्छे से मिलाने के बाद हमें इसे सक्त डो के जिस फॉर्म में लाना है तो हमें इसका एक सौप्ट सा डो त्यार करना जिसे मिठाई को हम सेव दे सके तो इस तरीके से हाथों से देखे हमने बहुत बढ़ियां से जो है मिला लिया है अब इसको एक डो बनाएंगे तो यह अच्छे से मिल जुल रहा है तो इसका मतलब डो बनने के लिए बहुत अच्छे से परफिक्ट त्यार है अगर आपको थोड़ा भी ड्राई लगे ना तो एक चमस और भी इसमें मलाई या फिर दूट डालेजेगा यह इसका एक सौप्ट असा डो बना लेजेगा इस मिठाई को बनाना बहुत असान है बस कुछी समान से जो है यह मिठाई बनके त्यार हो जाती है और बहुत जल्दी बनती है तो यह देखिए हमने इसको एक डो के फॉर्म में इस तरीके से कर लिया है यह कठा होने लगा है तो यहाँ पर एक बरतन लेंगे जिसमें भी आपको मिठाई सेट करनी हो बर्फी को उस बरतन में घी लगाएंगे अच्छे से उसे बाद हम इसी में सेट करेंगे तो देखिए बहुत अच्छे से हमने घी डगा दिया है जिससे कि बहुत एजली छुट जाएगा तो इसमें मिठाई का डो हमने डाला है और इसे हाथों से प्रेस करने के बाद हमें एक स्पून लेना है और इस स्पून से हमें इस तरीके से चारो तरप अच्छे से इसे दबा दबा के हमें सेट कर लेना है इस मिठाई को हमें अच्छे सेट करने के बाद जो है कि इसे रेश्ट पे छोड़ना है करीबन आदे गंटे के लिए तो बहुत अच्छे से जो हमने इसे है फैला लिया है मिठाई को और इसके ओपर थोड़ा सा चांदी वर्क लगा देंगे इस यह बिल्कुल ऑफशनल है आप चाहे तो इसे बिल्कुल इसकीप कर सकते हैं ड्राइफ रूट डाल सकते हैं इसके ओपर या फिर जब यह जो भी आप सिंपल पसंद करते हैं तो इसे सिंपल भी रख सकते हैं तो हमने चांदी कवर्क अच्छे से लगा दिया है इसे आप गंडे के लिए फ्रीज में इसे बहुत जल्दी सेट हो जाता है तो जब यह सेट हो गया है आदे गंडे हो चुका है तो यह थोड़ा हाड हो गया है तो इसे निकालने के लिए उपर से एक प्लेट रखेंगे और इसके उपर से हाथों से इस तरीके से डिप डिप करेंगे बहुत easily मिठाई छूट जाता है और इसके बाद ये मिठाई हमारा तयार है तो सबसे पहले एक अच्छा सा सेप देने के लिए साइड साइड से हमें कट करके बराबर कर लेना है चाको के हिसा सहते से बराबर करने के बाद हमें इसका एक सेप देना है जैसे लगे की perfect बर्फी बनी है तो देखे इसी तरी के सामने side side से कटके निकाल दिया है और उसके बाद जो है इस बर्फी को हमें कट कर लेना है तो guys मैं बता दो कि अगर आपको मेरी आज की रेसिपी या मिठाई की रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट करके जरूर बताईएगा अपना फिडबेक देते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और उमीद करती हूँ कि रेसेपी अच्छी लगी होगी तो एक लाइक जरूर कर दियेगा आपके लिए बिल्कुल फ्री है और सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर लेजेगा बेल आइकन को प्रेस कर दिजेगा जिससे मेरी और भी अच्छी अच्छी वीडियो आप तक पहुच्छती रहेगी और लेजे मिठाई हमारा तयार है इसे हमने सर्व किया है देखने में जितना ही लाजबाब है खाने में उससे जाधा टेस्टी है इसके ऊपर से थोड़े से हम बादाम को बारिकर करके डाल दिया जिससे देखने में और भी ज़्यादा लोकवाइज लगे तो तैयार है ब्रेड की मिठाई इसरी पांच मिनट पे बनने वाली ये पॉर्फिक्ट सूपर टेस्टी जिसे आप तेवहार पे भी बना सकते हैं और मुझे उमीद है कि आपको बहुत पसंद आएगी चलिए फिर मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई